तो इस वाले वीडियो के अंदर आप लोग कैसे जो है आपके लैपटॉप की Battery Life को इंप्रूव कर सकते हैं, क्या क्या यहाँ पे 15 ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिसकी मदद से जो है Battery Life कहीं हद तक जो है आप लोग इंप्रूव कर सकते हैं। बहुत पुराना बैटरी है, उसको तो मैं ताज़ा नहीं कर सकता, उतनी ज़्यादा जो है अनोखी शक्ति मेरे में तो नहीं है, बट ये वाली वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Updates। करना अच्छा लगता है तो लाइक जरूर प्रेस करना और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब का रेड बटन प्रेस करो, साइड में जो घंटी है वो भी प्रेस करना ताकि कोई भी अपडेट आप फ्रेश अपडेट से मिस ना करें। तो I hope आपको नया सेटअप जो है अच्छा लग रहा होगा। तो ये वाला सेटअप जो है बहुत रिसेंटली मैंने बिल्ड किया है, तो यहाँ पर जो है कैसा लगा ये वीडियो फॉर्मेट मुझे ज़रूर बताना और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ है कि नहीं। तो चलिए computer स्क्रीन पे देखते हैं और क्या क्या यहाँ पे टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोग अप्लाई कर सकते हो और झटपट Battery Life को जो है तरोताजा कर सकते हो। तो नंबर वन जो है यहाँ पे चेंज योर पावर मोड। तो यहाँ पे पावर मोड कैसे आप लोग चेंज कर सकते हो। Windows 10 में एक नीचे आप लोग को बैटरी का आइकन देखने को मिलता है, यहाँ पे सिर्फ आप लोग को एक टैप करना है, लेफ्ट क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपकी नॉर्मली जो लैपटॉप है बेस्ट परफॉर्मेंस पे रहती है, इसको जब आइडल टाइम में होता है ना, इसको आप लोग बेस्ट Battery Life के अंदर रख दीजिएगा। ये शायद से आपके लैपटॉप में नहीं हो सकता अगर पुराने विंडोज यूज कर रहे हो। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए बैटरी आइकन के ऊपर और यहाँ पे पावर ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ से भी आप लोग सिलेक्ट कर पाओगे। तो नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, परफॉर्मेंस मोड में रखते हैं और यहाँ से जो है हम लोग परफॉर्मेंस के लिए ये मोड सिलेक्ट करते हैं, बट बैलेंस मोड जो है ऑटोमेटिकली बैलेंस करता है आपके हार्डवेयर को और इससे जो है बहुत अच्छी Battery Life आप लोग को देखने को मिलेगी। तो ये अगर आप लोग कर सकते हो तो ये वाली ऑप्शन ट्राई करना, आपका जो Battery Life थोड़ी बहुत इंप्रूव जरूर होगी। नंबर टू सबसे बेसिक है वो है स्क्रीन की ब्राइटनेस। स्क्रीन की ब्राइटनेस से सबसे ज्यादा बैटरी इफेक्ट होता है। तो यहाँ पे साइड का जो आइकन है इसके ऊपर आप लोगों को प्रेस करना है और यहाँ पे आप लोगों को इससे आप लोग जो है यहाँ पे ब्राइटनेस को रिड्यूस कर सकते हो, इंक्रीज करना है कर सकते हो। मेक श्योर कीजिएगा कि उतना हंड्रेड परसेंट में आप लोग को हमेशा यूज नहीं करना है, डिपेंडिंग ऑन द कंडीशन की आप आउटडोर यूज कर रहे हो या फिर इंडोर, आप अपनी ब्राइटनेस को जरूर से जरूर कंट्रोल करें। जब नीड हो तब बढ़ाए, जब नीड ना हो तब मिनिमम में ही यूज आप करें। उसके बाद नंबर थ्री पे जो ऑप्शन है वो है turn on battery saver mode. इसको ऑन करने के लिए यहाँ पे विंडोज और आई बटन प्रेस कीजिए, आपका सेटिंग्स आपके सामने आ जाएगा और उसके बाद सिस्टम में आपको जाना है। सिस्टम में आपको जाने के बाद यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी का, उसके ऊपर क्लिक कीजिए। बैटरी के ऑप्शन में क्लिक करने के साथ साथ यहाँ पे आप लोग को दिखाई देगा कि यहाँ पे बैटरी सेवर का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर ये चार्जर प्लग्ड इन रहेगा तो ये काम नहीं करेगा, अगर प्लग्ड इन नहीं होता है तो इसको आप लोग को ऑन कर देना है और साथ साथ जो है बैटरी सेवर मोड यहाँ पे ऑन हो जाता है। तो इस तरीके से आप लोग जो यहाँ पे ड्यूरेशन भी सेट कर सकते हो कि ऑटोमेटिकली कितने परसेंट होने पर बैटरी सेवर ऑटोमेटिकली ऑन होगा। तो इस तरीके से आप लोग बैटरी सेवर मोड का जरूर से जरूर इस्तेमाल कीजिए। उसके बाद नंबर फोर पे जो ऑप्शन है यहाँ पे डिसेबल कीजिए बैटरी ड्रेनिंग एप्स को। ये कैसे करते हैं, सेम आप लोग को सेम जगह पे जाना है, बैटरी का जो ऑप्शन हम लोगों ने देखा था उसके नीचे आप लोग को दिखाई देगा बैटरी यूसेज पर ऐप। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो जैसे कि यहाँ पे एवास्ट के एंटीवायरस है, जो एवास्ट के एंटी ट्रैक सिस्टम है वो यहाँ पे यूज कर रहा है। इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दिखाई देगा कि यहाँ पे कुछ ऑप्शन नहीं आएगा।
बट अदर कुछ एप्लीकेशंस है जो हम लोग शायद से यूज़ नहीं करेंगे, जैसे कि यहाँ पे एक्सबॉक्स आइडेंटिटी प्रोवाइडर है, इसको हम लोग जो है लेट विंडोज़ डिसाइड का ऑप्शन आएगा नेवर और ऑलवेज, तो यहाँ पे नेवर कर दीजिए अगर आप लोग को ये चलाना नहीं है कभी भी। तो इस तरीके से आप लोग की Battery Life जो है बैकग्राउंड एप्लीकेशन जो भी खाती है वो नहीं कंज्यूम करेगा, तो Battery Life थोड़ी बहुत यहाँ से भी आप लोग को बचत होगी। तो नंबर फाइव पे जो है वो है बैकग्राउंड ऐप्स को कैसे आप लोग यहाँ पे बंद कर सकते हो। ये करने के लिए आप लोग को विंडोज और आई बटन प्रेस करना है। साथ साथ जो ये प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे जाओ, एकदम नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे बैकग्राउंड ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे let apps run in background, इसको जो है आप लोग ऑफ कर देना है। तो इस तरीके से आप लोग की बैकग्राउंड एप्लीकेशन जितने भी होगी ना वो बंद हो जाएगा और इस तरीके से Battery Life तो हंड्रेड परसेंट आपकी जो है थोड़ी बहुत तो इंप्रूव होगी होगी। उसके बाद नंबर सिक्स पे जो ऑप्शन है वो है पावर एंड स्लीप सेटिंग्स की। ये कैसे करते हैं, यहाँ पे विंडोज और आई बटन प्रेस करो। प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे जाओ और यहाँ पे पावर एंड स्लीप का ऑप्शन आप लोग को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो ऑन बैटरी पावर जो है ये इंपॉर्टेंट है। जब भी आप लोग बैटरी में यूज करते हो लैपटॉप को तब यहाँ पे स्क्रीन टाइम कितना होना चाहिए, तो यहाँ पे आप लोग खुद सिलेक्ट करो। तो यहाँ पे मैक्सिमम एक मिनट रखो ताकि जो है एक मिनट के अंदर वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाए, या फिर इरिटेट अगर लग रहा है तो दो मिनट आप रख सकते हो, उससे ज़्यादा मत रखना। कभी कभार ऐसा होता है कि आप कुछ काम कर रहे हो और अलग रूम में जाते हो या फिर कुछ काम कर रहे हो तो ये स्क्रीन ऑन होता है तो Battery Life ज़्यादा कंज्यूम होती है। इसको आप लोग खुद आपके अकॉर्डिंग सेट कर लो। तो मैं यहाँ पे बेसिकली मैं टेन मिनट्स रखता हूँ। और यहाँ पे ऑन बैटरी मोड कब ये पीसी को स्लीप में जाना है, तो अगर आप लोग चाहते हो कि ये पाँच मिनट के अंदर स्लीप में जाना है या फिर दस मिनट के अंदर स्लीप में जाना है, तो इस तरीके से आप लोग आपके अकॉर्डिंगली आप सेट कर लो। अगर आप लोग थोड़ी बहुत आइडिया रखते हो तो यहाँ पे एडिशनल पावर ऑप्शंस के अंदर भी जा सकते हो। और यहाँ पर आप लोगों को तीन ऑप्शन देखने को मिलती है, परफॉर्मेंस, बैलेंस्ड और आसूस रिकमेंडेड। तो यहाँ पे साइड में आप लोग को एक ऑप्शन देखने को मिलता है चेंज प्लान सेटिंग्स, तो इसके अंदर भी जाकर जो है आप लोग डायरेक्टली यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो कि on turn off the display, कितने टाइम में डिस्प्ले को ऑन बैटरी टर्न ऑफ करना है, तो यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो और यहाँ से भी सेव चेंजेस आप लोग कर सकते हो। अगला जो है यहाँ पे यूआई एनिमेशन और शैडोज को डिसेबल करना, ये करने के लिए विंडोज और आर बटन प्रेस करो और यहाँ पे आप लोग को सिर्फ टाइप करना है system D M dot C P L, S Y S D M dot C P L और प्रेस करना है एंटर। एंटर प्रेस करते ही आपके सामने यहाँ पे कंप्यूटर का एक सिस्टम प्रॉपर्टीज आ जाएगा। तो आपको जाना है इस एडवांस टैब के अंदर और यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इसके अंदर जाओ और यहाँ पर जैसे कि मेरा यहाँ पे let Windows choose what's best for computer है, तो अगर आपको Battery Life अच्छी चाहिए तो एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस पे आप लोग को क्लिक कर देना और यहाँ पे जो इसको अप्लाई करना है और इस साइड से जो है फिर से यहाँ पे ओके प्रेस कर देना है। तो आप लोग देख पाओगे यहाँ पे एनिमेशन वगैरह जो है यहाँ पर चली गई है, जिसकी मदद से आपको थोड़ा अनईजी फील होगा। बट अगर आपका सिस्टम बहुत पुराना है या फिर Battery Life बहुत कम आ रही है तो इससे Battery Life कहीं ना कहीं तो आप लोग को अच्छा खासा ही मिलेगा। तो मेक श्योर करना जब भी आप लोग ये सारे एनिमेशन को ऑफ करोगे तो विंडोज थोड़ी चॉपी लगने लगेगी, आप लोग को उतना ज़्यादा कूल नहीं लगेगा।
तो अगर आप लोग को रिटेन करना है सारी चीज़ें, फिर से उस ऑप्शन में जाओ और जाने के बाद यहाँ लेट विंडोज़ डिसाइड का जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट करो, आपका जो है विंडोज़ नॉर्मली काम करने लगेगा। उसके बाद नंबर एट पे जो ऑप्शन है टर्न ऑफ ब्लूटूथ और वाईफाई, ताकि आपकी Battery Life इंप्रूव हो। ये क्यों कहा जाता है, देखो यार वायरलेस सिग्नल्स जो होती है जैसे कि वाईफाई ब्लूटूथ, ये बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करता है क्योंकि यहाँ पे डेडिकेटेड हार्डवेयर लगी होती है जो कंटिन्यूसली रन होते रहता है, जो बैटरी का इस्तेमाल करता है। तो जब आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो तब मेक श्योर करना कि ब्लूटूथ और वाईफाई को आप लोग ऑफ करके रखो ताकि Battery Life इंप्रूव हो। अगर ऑन रखते हो कंप्यूटर ऑफ करोगे तो उससे तो पूरा सिस्टम ही ऑफ हो जाएगा, क्या बोल रहा हूँ यार। उसके बाद नंबर नाइन पे जो है वो है disable startup app. Startup apps को आप लोग को डिसेबल करना है, ये मैं बार बार बता चुका हूँ, आप लोग को पता है। राइट क्लिक करना टास्क बार के अंदर और यहाँ पे टास्क मैनेजर आप लोग को मिल जाएगा और यहाँ पे स्टार्टअप का एक टैब मिलेगा, उसके अंदर जाओ और जाने के बाद यहाँ से जो भी आप लोग को एप्लीकेशन नहीं चाहिए उसको क्लिक करो और यहाँ से आप लोग उसको डिसेबल कर सकते हो। तो इस तरीके से जो जो फालतू के एप्लीकेशन है उसको आप लोग डिसेबल कर दो। जैसे कि यहाँ पे कुछ ऐसी ऐसी एप्लीकेशन है जैसे स्काइप है, स्टीम है, ये सब मुझे नहीं चाहिए, इसको मैंने पहले से डिसेबल करके रखा है। तो आपके पास भी बहुत सारी होगी ऐसी एप्लीकेशन जो आप लोग नहीं चाहते हो वो रन हो, तो वो आप लोग आसानी से डिसेबल कर सकते हो। उसके बाद नंबर टेन पे जो ऑप्शन है वो है डिसेबल सीपीयू कोर्स। देखो यार यहाँ पे मल्टी कोर बहुत सारा कोर हो जाता है एक लैपटॉप के अंदर। कभी कभार हम लोग जैसे आइडली नॉर्मल काम करते हैं ना, तब उतनी ज़्यादा कोर्स की ज़रूरत नहीं होती, इसको हम लोग तब जाके इसको डिसेबल कर सकते हैं, बाद में इसको एनाबल भी कर सकते हैं, बट ये उतना रिकमेंडेड नहीं है। बट मुझे मालूम था, मैं इसीलिए आप लोग को बता रहा हूँ। विंडोज़ प्लस आर बटन पे आप लोग को प्रेस करना है और यहाँ पे आप लोग को टाइप करना है M S config, M S C O N F I G और प्रेस करना एंटर। तो यहाँ पे आप लोग को सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन का एक टैब खुल जाएगा और यहाँ पे साइड में आप लोग को एक टैब दिखाई देगा बूट का, इसके अंदर जाओ और यहाँ पे एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोसेसर्स जो है यहाँ पे खुद आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे जितने भी आप लोग की लॉजिकल प्रोसेसर्स है सारे यहाँ पे दिखाई देगी, जो आप लोग यहाँ से खुद सिलेक्ट कर सकते हो जो आप लोग को चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आप लोग को सिर्फ आठ कोर यूज करना है तो आठ कोर सिलेक्ट कर सकते हो और प्रेस कर सकते हो एंटर। इससे क्या होगा, यहाँ पे जब भी आइडल रहेगा लैपटॉप तो कम जो है कोर्स का इस्तेमाल करेगा, बट जब नीड होगा कुछ हैवी टास्क कर रहे हो तब वो फुल कोर यूज करने लगेगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना, अगर ये सेट करते हो तो मेक श्योर करना इसको आप लोग नॉर्मली बाद में जब नॉर्मल टास्क करोगे, हैवी टास्क करोगे, इसको फुल यूटिलाइजेशन फिर से दे दे, तो ये रिकमेंडेड है। उसके बाद नंबर इलेवन में जो है वो है पावर कॉन्फ़िगरेशन चेक करना। वो कैसे करते हैं, यहाँ पे आप लोग को स्टार्ट मेनू में जाना है। स्टार्ट मेनू में जाने के बाद यहाँ पे सीएमडी टाइप करना है। सीएमडी टाइप करने के बाद यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर का बटन आएगा, यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने जो है एडमिनिस्ट्रेटर कमांड प्रॉम्प्ट खुल जाएगा और यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर आप लोग को टाइप करना है power C F G slash एनर्जी और प्रेस करना है एंटर। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा टाइम लेता है और उसके बाद ये ऑब्जर्व करने के बाद आपके सामने जो है यहाँ पे कितने एरर्स है, कितनी वार्निंग्स है, सब कुछ दिखा देगी। तो ऑब्जर्वेशन हो जाने के बाद यहाँ पे आप लोग को जो है ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो फॉर मोर डिटेल्स यहाँ पे कहा जा रहा है, इसको आप लोग को सिलेक्ट करना है और कंट्रोल सी करके इसको कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ब्राउजर खोल लीजिए, जैसे ये मोजिला हो गई, कुछ भी आप लोग डिफ़ॉल्ट यूज़ करते हो, और यहाँ पे प्रेस करो एंटर। तो आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे लैपटॉप की सारी डिटेल्स आप लोग को दिखाई देगी, क्या क्या यहाँ पे ज़्यादा आपकी रिसोर्सेज ले रहा है, क्या क्या वार्निंग्स है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग इन डिटेल जो है यहाँ से देख सकते हो। तो ये मैं आप लोग को एक एक करके नहीं बताऊंगा, ये खुद आप लोग जाके एक एक करके देख लेना कि क्या कहाँ पे कितना ज़्यादा यूजेज हो रहा है, सब कुछ इन डिटेल्स इस वाले फाइल के अंदर आप लोग को मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों जो नंबर 12 है वो है सिंक सेटिंग। इसको कैसे कंट्रोल करते हैं, विंडोज और आई पे जाओ और यहाँ पर जो है सेटिंग्स पैनल के अंदर आप लोग को यहाँ पे अकाउंट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ पे सिंक और सेटिंग्स का ऑप्शन है। यहाँ पे देखो यार सिंक सेटिंग्स का जो ऑप्शन है इसको आप लोग ऑफ करके रखो, जब आपकी नीड नहीं है तब इसको ऑफ करके रखो। देखो यार पावर यूसेज में कोई दिक्कत नहीं है, बट बैटरी पावर पे जब लैपटॉप रन होता है तो ये बैकग्राउंड में चीज़ों को सिंक करते रहता है इंटरनेट के साथ, तो यहाँ पे आपकी जो है ना डेटा हमेशा जो है यूज होती है, साथ ही साथ जो है जो बैटरी का जूस है वो भी कंज्यूम ये करता है, तो इससे आपको थोड़ा तो फर्क जरूर पड़ेगा। उसके बाद नंबर 13 जो है प्रिवेंट करना है ओवर हीटिंग का। तो ओवर हीटिंग के लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है कि कैसे आप लोग को ये सारी चीज गलतियां नहीं करनी है, वो चीज ध्यान रखना। या फिर ओवर हीट मत होने देना लैपटॉप को, हमेशा जो है एक नीचे आप लोग को एक एयर वेंट होना चाहिए, जैसे कि एयर फ्लो अच्छी तरीके से हो, उसके कारण से एक आप लोग यहाँ पे कूलिंग पैड ले सकते हो या फिर लैपटॉप स्टैंड ले सकते हो या फिर आप कुछ देसी जुगाड़ भी लगा सकते हो और नीचे, ताकि एयर फ्लो बना रहे वैसा ही कुछ आप लोगों को करना है। तो इस तरीके से आपकी लैपटॉप की लाइफ शेल भी अच्छी रहेगी, साथ ही साथ जो है Battery Life भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन होगा। उसके बाद नंबर 14 पे जो है वो है डिसेबल कीबोर्ड बैकलिट्स। तो बैकलिट डिसेबल आप लोग को कर लेना है। देखो बैकलिट जैसे कि नॉर्मल टास्क में हम लोग बैकलिट यूज करते हैं तो बैकलिट की एटलीस्ट ब्राइटनेस आप लोग कम रखें। अगर आरजीबी लाइटिंग इफेक्ट्स है तो नॉर्मल वन कलर आरजीबी अगर आप लोग यूज करते हो तो Battery Life थोड़ी कम यूज होगी। अगर आप लोग आरजीबी यूज करते हो जो कलर चेंज होता है उससे थोड़ी बहुत Battery Life आपकी ज़्यादा कंज्यूम होती है। और जो कीबोर्ड लाइटिंग है वो सबसे मिनिमम सेटिंग्स में यूज किया करें, उससे आपको फर्क तो पड़ेगा। अगर बंद कर सकते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, बट रात के वक्त तो बंद नहीं कर सकते, तो अगर दिन के वक्त आप यूज कर रहे हो तो आप ऑफ भी इसको कर सकते हो।
तो नंबर 15 पे जो है यहाँ पे अगर सारा जितने भी मैंने 1 टू 14 आप लोग को टिप्स एंड ट्रिक्स बताया वो यूज करने के बाद आपकी Battery Life इंप्रूव नहीं हुई है, then you have to buy a new battery in 2021, क्योंकि देखो यार Battery Life तो खुद आप ठीक नहीं कर सकते। तो अगर मानो एक बैटरी आपने खरीद लिया और उसके बाद जो नंबर 1 से लेकर 14 तक मैंने टिप्स आप लोगों को बताई वो सारे आप फॉलो कर रहे हो, तो ये तो एकदम श्योर है कि आपकी Battery Life बहुत लंबे टाइम तक चलने वाली है। ओवरऑल लाइफ शेल होता है ना वो भी एक्सटेंड होगा। तो ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। किसी को जरूरत है, किसी को ये
नॉलेज नहीं है तो उनके साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको हेल्प मिले। और यहाँ पे एक कमेंट और एक लाइक करके ज़रूर जाना ताकि एंगेजमेंट थोड़ी अच्छी बनी रहे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe, bye bye.